काशी अयोध्या एक बात है मन में हमारे काशी अयोध्या उतर जानी चाहिए जो सब्द राम है वो राम हमारे मन में उतर जाना चाहिए तो मैं यह नहीं कह रहा हूं कि जैस्री राम मत कहो खूब कहो लेकिन उसको जीवन अब में भी उतारो ये मेरा संदेश है, आपको लग रहा कि उनके में राम नहीं उतर है, जीवन में एक टेंट में रहा करते थे और जो अक्रांता वहाँ मंदिर को तोड़ कर मस्जिद बना दी और उसकी जगे इस्लाम में एक विधान है कि आप मस्जिद कहीं भी बना सकते हो तो उनकी पूजा का जो स्थान था वो जगें बदल के कहीं और हो गया और जो स्री राम की भूमी थी वह हिंदुधर्म को मिल गई और वहां की वहां एक भव्य-मंदिर बनने जा रहा है तो यह तो अच्छी बात है में बात यह है कि वह काम हो चुका है मन में राम उतारे राम तो घड़ घड़ में है लेकिन वह उतरना चाहिए हम लेते न है शिव में भी राम है वह सब में बसता है राम गड़े हैं जब एक ही है तो बड़े और चोटे का प्रश्ण ही नहीं ओता है लेकिन आप बोल खे हैं अब मत ब्रहुना कुछ और भी आने लगे कभी नाम नहीं ले तो आएं तो और अच्छी राम भी एक हैं रहीम भी एक हैं अल्ला वर्ड संस्कृत में भी है और वो भी हमारे हैं यह सनातन युगों युगों से चला आ रहा है और यह चलता रहेगा लेकिन यह कॉपी राइट वाला मामला हो गया ना कि पहले हम राम को बोलते थे अब मंच से आप भी बोलने लगे ते इसका मतलब है कि पहले हमारा कॉपी राइट था आपको बोलने का अधिकार ही नहीं था कौपी राइट तो अभी एक लीगल व्यवस्ता अभी शुरू ही है राम तो जब यह स्रष्टी नहीं थी तब भी थे और राम जी स्रष्टी नहीं रहेगी तब भी होंगे अच्छा मतुरा में भी बनना चाहिए तो फिर चैसे बनना चाहिए वहाँ पर भी कोई मंदिरी नहीं था यह उसका मैं कोई गहराई में नहीं गया हूं फैक्ट्स की तो मुझे पता भी नहीं है कि सही में क्या था और गहरा तरीका होता है कि आप ध्यान से बहुत अपने गहरे अंदर जाओ और उससे पता लगा लोगी वहां सब्सक्राइब का मानिय प्रधा बना रहे हैं वह बहुत बड़ा काम है दूसरा शिक्षा जो शिक्षा मतलब एक की नंबर वन बनने की होड जो है उसके बजाए शिक्षा यह नंबर वन जब होगा तो यह होना चाहिए कि हमें प्रेम हो बच्चों में सत्य हो इमानदारी हो तो एक जीवन जीना केसे हो वह भी स्कूल लेवल पर सिखाया जाए तो उसकी एक पहल हुई है वो मुझे बहुत अच्छा लगा था खतम है क्योंकि हमारी शिक्षा वो नहीं है शिक्षा वो है सावि अध्या या विमुक्ते एडुकेशन इस दावन विच लिबरेट्स अस बस दिस एडुकेशन इंस्टेट अब लिबरेटिंग इस क्रेटिंग मौर्ड डिजायर संडियर लीड्स तो देखो महात्मा गांदी ने कहा कि शिक्षा वय है जो व्यक्ति और समाज का सरवांगीन और सरवतक्रेष्ट विकास करें पिर स्वामी वीवेकशन ने कहा कि शिक्षा वो है जो पिर हमारे जो शिक्षा हैं जे कि इन्सान केसे बने हमें जीवन जीना केसे आए लेकिन जो शिक्षा अभी हो गई है वह और हो कॉंपिटिशन है कि हम एक नंबर पर पहुंचे तो अभी सारे बच्चे एक नंबर पर पहुंचना चाहेंगे तो तो स्ट्रेस पेदा हो गई जब स्ट्रेस है तो वह अच्छा नहीं है जीवन के लिए लेकिन राष्ट वादी सिक्षा की बात कर रहा हूं मैं यह इससे पहले यहां पर चीजें नहीं पढ़ाई जाती थी जिन मुगलों ने जिनके यह इतने रोड बने हुए हैं आप इन पर क्लीन कर दिया एक इनसान नहीं छोड़ा वहां इस तरह से जिनको मारा गया में इवन आप लेलो जो अकबर जो सबसे अच्छे माने जाते हैं मुस्लिम आकरांताओं में मुस्लिम जो उन्होंने राज किया उन्होंने भी 25,000 लोगों को बिल्कुल मारा था उनमें महिलाएं दिल्ली में पॉलुशन की बहुत बड़ी समश्या है उसका बहुत सरल समाधान है जो दिल्ली सरकार को करना चाहिए और वो समाधान यह है कि दिल्ली का जो पूरा जंगल है उस जंगल में 90 प्रतिसद विलाइती कीकर है यह कीकर का पेड़ किसी और पेड़ को नीचे बड़ा नहीं होने देता है लेकिन पीपल और उसकी प्रजातियां बड़ी हो सकती जिसे पीपल है बर्गद है पिल्खन है जो पीपल का पेड़ है वो 87% oxygen एर को क्लीन कर देता है कार्बन जो होगी उसको observe कर लेगा और उसकी जगे oxygen दे देगा तो जो कीकर का पेड़ है वो 11% को करता है 11 पॉइंट सम्थिंग तो 11 इंटू 88 मतलब 8 गुना आपका oxygen जंगल का बढ़ जाएगा एक बात तो यह दूसरा पीपल और जो कीकर है उसकी जो कनोपी होती है वो करीब 10 गुना का उसमें फरक होता है जैसे जो व्विशन सब्साइस होता है कीकर के पेड़का वो darn 5-5 मिटे और जो विवगोष्प से 8 mu attagam तो उसमें भी कीकर में दो एक साखह इधर निकल गई एक उदर निकल कि इतना घधना नहीं होता है लेकिन जो कीकर होता है जो people होता है और भी घधना पोटह prol Agni तो 10 लेंपो भी घ्धना होता है तो 10 ताइम तो बढ़ जाता है तो एक तो उस तरहें से उसको फाइदा होगा